हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। अगर आप भी एक जॉब सीकर्स हैं, विदेश में जॉब लेना चाहते हैं या सेटल होना चाहते हैं, तो आज मैं आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूं जो आपका बहुत काम आने वाला है। हालांकि बहुत ज़्यादा जॉब सीकर के सपना होता है कि वो विदेश जाएं, विदेश में जाकर सेटल हो जाएं और अच्छा खासा इनकम करें। विदेश जाने का मतलब है कि मिनिमम लाख रुपए का तो सैलरी होना ही चाहिए। और कहीं ना कहीं आपका भी ये सपना होगा। अगर आपका भी ये सपना है तो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत काम आने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपका भी सपना हो croatia में जाकर काम करने का, और croatia में जब आप जाते हैं तो कौन सी बात को आपको ध्यान रखना है ताकि आपको वहां पर कोई लीगल प्रॉब्लम ना आ जाए, आपके प्रोफाइल में कोई दाग ना लग जाए, टैक्सेस कैसे पे करना है या कितना पे करना है, सैलरी कितना मिल जाता है, ग्रॉस सैलरी क्या होता है, नेट सैलरी क्या होता है, लाइफस्टाइल कैसे जीना है, ठीक है, आपका हाउस रेंटल क्या होता है, आपका आगे क्या फ्यूचर होता है, इन तमाम चीज़ों के बारे में आज मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। तो क्या करना है, वीडियो में आखिर तक बने रहना है, ताकि अगर आप कोई भी कंट्री जाए यूरोप में, ये बहुत काम आने वाला है। हालांकि आपको बताऊंगा मैं croatia के बारे में, लेकिन इसी तरह का रूल्स एंड रेगुलेशन हर एक यूरोपियन कंट्री में होता है दोस्तों। हालांकि मैं हर एक कंट्री का इसी तरह का वीडियो बना के लाऊंगा ताकि आप लोगों को आसानी हो जाए। आप जिस देश में भी जा रहे हैं आपको पहले पता लग जाएगा कि क्या करना है, ताकि आप वहां जब पहुंचते हैं तो आपको कोई प्रकार की दिक्कत ना हो। नमस्कार, मैं हूं अशोक कुमार साहू, करियर कोच, और आप देख रहे हैं Lavanya global career planner YouTube channel. अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को ऑन करके नोटिफिकेशन बटन को ऑन रखें। शुरू करते हैं। सबसे पहले एक चीज बता दो दोस्तों, इंडिया का मैक्सिमम जॉब सीकर्स जो croatia जाते हैं, croatia से पलायन करते हैं। कोई डंकी मारता है, कोई और किसी तरह से भागता है, ये बिल्कुल ना करें। इससे क्या है, आपका छवि के साथ साथ देश का छवि खराब होता है, क्योंकि वो देखते हैं कि इंडियंस आते हैं और यहाँ से डंकी मार के भाग जाते हैं। तो ये बिल्कुल मत कीजिएगा। इसमें क्या आता है, कई लोग जो हैं मैनिपुलेट करके बताते हैं कि जर्मनी में ज़्यादा सैलरी मिल जाएगा, आप पोलैंड जाओ वहाँ ज़्यादा सैलरी मिल जाएगा। तो मेरा भाई, सैलरी उन्हीं को मिलता है जिसके पास स्किल्स होता है, जिसके पास प्रॉपर एक्सपीरियंस, प्रॉपर एजुकेशन होता है। अगर आप पहुंच चुके हैं croatia तो थोड़ा देर रुकें, काम करें। आपको एंट्री मिल चुका है शेंजन जोन का, तो वहां पर जाके काम सीखें, वहां से भागना नहीं है। लोग क्या करते हैं, जाते ही आपको कई लोग बरगलाते हैं, कई लोग आपको डिमोटिवेट करते हैं, मैनिपुलेट करते हैं, मिसलीडिंग करते हैं, और आप वहां से भाग जाते हैं। कोई जर्मनी, कोई फ्रांस, कोई पोलैंड, तो कोई और कहां, तो और कोई कहां, ठीक है। ऐसा नहीं करना। जब आप जाओगे तो वहां आप इलीगल माना जाते हैं। जब इलीगल आप जाते हैं तो आपको कोई काम नहीं मिलने वाला है, फिर आपको वहां से डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो जो भी आपने खर्चा करके यहां से गए हैं, क्या मतलब पड़ेगा? बात समझ में आ रही मेरी बात है? ऐसा बिल्कुल मत करना।
देखिए, अगर आप जर्मनी जाते हैं, जर्मनी एक ऐसा देश है जो बहुत स्ट्रिक्ट होता है, ठीक है, वहाँ पर आपको बिना प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स का काम नहीं मिलेगा। हर एक एम्प्लॉयर डरते हैं आपको जॉब में रखने के लिए, क्योंकि आप इलीगल पहुँचे हैं वहाँ पर, और आपको लीगल होने के लिए फिर एक आपको वहाँ पर लॉयर ढूंढना पड़ेगा, एडवोकेट ढूंढना पड़ेगा, जो आपको किसी भी तरह से लीगल करने की कोशिश करेगा और वो उसके लिए बहुत मोटा रकम चार्ज करेगा। इससे बेहतर ये है कि आप जिस देश में पहले बार गए हैं, चाहे आप जर्मनी गए तो जर्मनी से भागिए मत, अगर आप पोलैंड गए तो पोलैंड से भागिए मत, अगर आप croatia गए तो croatia भागिए मत, अगर माल्टा गए तो माल्टा से भागिए मत। मिनिमम एक साल काम करें, आपको वो देश के बारे में समझ में आएगा, उनका कल्चर के बारे में समझ में आएगा, ठीक है। ये बात समझ गए आप। अब चीज़ें बताता हूँ मैं। तो देखिए, जब आप सोच लेते हैं कि आपको croatia जाना है, तो जाने से पहले आपको समझना चाहिए कि भाई जब वहाँ पहुँच जाएंगे तो क्या करना होता है, ठीक है, वहाँ जाने के बाद कैसे जीना है, वहाँ जाने के बाद कैसे काम करना है, लोगों के साथ कैसे रेपुटेशन बढ़ाना है, लोगों के साथ कैसे फ्रेंडली फ्रेंडशिप बढ़ाना है, ये सब चीज़ जानना है ना। तो आपके पास छः से आठ महीने का समय रहता है। इस दौरान क्या करें, सबसे पहले आप लैंग्वेज सीखने का कोशिश करें। आज के डेट में यूट्यूब पर आपको तमाम तरह के सीखने का चीज़ है। आप लोग क्या करते हैं, सीखते नहीं हैं, बल्कि इंस्टाग्राम में स्क्रॉल करके नंगा नाच देख रहे हैं, ठीक है, यूट्यूब में देख रहे हैं। ये सब शॉर्ट देखना बंद करें। अपने करियर, अपने ज़िंदगी में आगे बढ़ने का जो चीज़ें हैं वो देखिए, ठीक है। हर जगह दोस्तों आपको नेगेटिव पॉजिटिव मिलेगा, लेकिन आप पॉजिटिव के ऊपर ध्यान दें, आपका ज़िंदगी बनेगी, ठीक है। अगर आपको जाना है croatia, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, croatia जाना है तो क्रोएशियन लैंग्वेज सीखें। क्रोएशियन लैंग्वेज का अगर आप थोड़ा बहुत सीख लेते हैं तो वहाँ जाने के बाद बहुत काम आने वाला है। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है, मेडिकल फिटनेस। आप अगर वहाँ जाते हैं तो यहाँ का एटमॉस्फेयर, यहाँ का टेम्परेचर, वहाँ का एटमॉस्फेयर, वहाँ का टेम्परेचर में आसमान फ़र्क है, ठीक है। तो जाने से पहले आप खुद से अपना मेडिकल जांच करा लें, क्या आप वहाँ जा सकते हैं, क्या आप वहाँ जाने के बाद काम कर सकते हैं, क्या आप मेडिकल फिट हैं, ये आपको जानना है। तो कोई आपको पूछे ना पूछे मेडिकल के बारे में, आप खुद से अपना मेडिकल टेस्ट ज़रूर करा रहे हैं, क्योंकि कुछ ऐसे बीमारी होता है जो पता नहीं चलता है। जनरली आप जब टेस्ट कराएंगे तो आपको पता चलता है। तो कहीं ना कहीं जाने से पहले आप उसका क्योर कर सकते हैं, उसका मेडिसिन ले सकते हैं। उसके बाद अगर आप जाएंगे तो आपको निश्चिंत होकर काम कर सकते हैं। तीसरा दोस्तों, यहाँ का टॉयलेट करने का तरीका, वहाँ का टॉयलेट करने का तरीका बहुत फ़र्क होता है। वहाँ का घर जो बनाते हैं वो और यहाँ का जो घर जो बनता है, इसका भी बहुत ज़्यादा साइंटिफिक रीजन्स हैं। यहाँ पर देखिए ना तो ज़्यादा बर्फ़ पड़ती है, ना ज़्यादा बारिश होती है, ना ज़्यादा गर्मी होती है। उस हिसाब से हमारे यहाँ का जो घर का जो ढांचा होता है वो अलग होता है। वहाँ जो घर बनता है वहाँ का घर का ढांचा अलग होता है। वहाँ का जो घर का रूप आप देखे होंगे कैसे रहता है, वहाँ का जो इंटीरियर देखेंगे आप पूरा वुडन से बना होता है। अगर आपने प्रॉपर टेम्परेचर मेंटेन नहीं किया घर के अंदर तो कहीं ना कहीं घर में फंगस होना चालू हो जाता है, ठीक है, तो ये अगर फिर से घर का मालिक उसको बनाता है तो उसको फिर से लाखों रुपए का चूना लगता है, जो आपको पता नहीं होता है। आप तो जानते ही नहीं, आप तो जैसे इंडिया में रहते हैं वैसे वहाँ रहने की कोशिश करते हैं, तो वैसे बिल्कुल नहीं चलता है। इस बारे में आपको ज्ञान लेना है, इस बारे में आपको रिसर्च करना है, इस बारे में आपको पढ़ना है, जानना है दोस्तों, ताकि आपके वजह से वहाँ पर आपका जो ओनर है उनको प्रॉब्लम ना हो, ये चीज़ आपको जानना है। ठीक, तो ये हो गया तीन चीज़ें। जो चौथा, अब जब यहाँ से जाते हैं तो मैंने देखा है कई बार वहाँ जाके लोग मिसबिहेव करने लगते हैं जब किसी लड़की को देख लिए। ठीक है, तो ये करना बंद कीजिए। ठीक है, क्या करें, हर किसी को अच्छा सम्मान दें तभी आपको सम्मान मिलेगा। हर किसी से अच्छा बात करेंगे, बात करना सीखिए। ठीक है, communication is most important tool दोस्तों, अगर जब बाहर जाते हैं तो। चौथा चीज़ जो है, जब वहाँ जाते हैं तो आपको ऑनेस्टी के साथ काम करना है। वहाँ पर किसी भी तरह के इलीगल एक्टिविटीज़ में बिल्कुल सम्मिलित नहीं होना है। आपको बहुत लोग मिलेंगे जो लालच देंगे कि भाई यहाँ का नौकरी छोड़ दे, वहाँ चले जा, हमें तुमको ये पार्ट टाइम जॉब देंगे, तुम ये कर लो। ठीक है, इलीगल तरीका से आपको बहुत सारी चीज़ें आपको बोला जाएगा, आप उस सब चीज़ में ध्यान नहीं देना है, आपको ध्यान देना है अपने काम पर। ठीक है, अगर काम ज़्यादा ही करना है तो आप उसी कंपनी को पूछें ओवर टाइम के लिए जहाँ पर आप काम कर रहे हैं। आपका ज़िंदगी बहुत स्वर्ग जैसे लगेगा दोस्तों। नेक्स्ट बता दूं मैं आपको, टैक्सेस। टैक्सेस हर एक व्यक्ति को पे करना होता है। इंडियन जो यहाँ से जाते हैं वहाँ पर पहले से ही भागते हैं टैक्स देने के नाम पे, तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिए। टैक्स पे करेंगे तो आपका नाम गवर्नमेंट की लिस्ट में रहेगा। ठीक है, जब आप वहाँ पर पीआर अप्लाई करते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होगा। आप आज के बारे में मत सोचिए, आप आने वाले पाँच साल के बारे में सोचिए, आप आने वाले फ्यूचर के बारे में सोचिए। लेकिन आप लोग ऐसे नहीं करते हैं और दर दर के ठोकर खाते हैं। ठीक है, जैसे भेड़ चाल होता है ना, आप भेड़ चाल की तरह भागते हैं, ऐसे बिल्कुल मत करिए। मैंने बहुत लोगों को देखा है, सब के सब लोगों के साथ मैनिपुलेट हो जाते हैं और इधर भागते हैं, इधर उधर मत भागिए मेरा दोस्त, स्किल बनाइए। सबसे पहले ध्यान दीजिए आप जिस काम में गए हैं उस काम में आप कैसे आगे बढ़ सकते हैं, कैसे आप ज़्यादा काम सीख सकते हैं, इसमें ध्यान दीजिए। ठीक है, मैंने देखा है मैक्सिमम यूट्यूब जो वीडियो देखते हैं बस सैलरी देखते हैं, कितना सैलरी मिलेगा, कितना सैलरी मिलेगा, घंटा कुछ नहीं मिलेगा जब तक काम नहीं आता आपको। कौन देगा सैलरी आपको बिना काम जाने, बताइए? कोई भी नहीं देगा सैलरी मेरा दोस्त, जब तक आपको आपका काम नहीं आता है, जब तक आपका स्किल्स नहीं है, जब तक आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है। कौन देगा यार काम, बताइए? अगर काम दे भी दिया तो एक महीने में आपको लात मार के निकाल भी देगा अगर आपको काम नहीं आता है। और इंडियंस मैंने देखा है बहुत ज़्यादा झूठ बोल करके विदेश जाते हैं कि मेरे को ये आता है, मेरे को वो काम आता है, मेरे को ये काम आता है। और यही चीज़ को देख करके माल्टा में भी शुरू कर दिया स्किल असेसमेंट, उसमें वो फिल्टर कर देंगे किस बंदे के पास स्किल्स है कि नहीं है, नॉलेज है कि नहीं है, उस देश के बारे में आपने रिसर्च किया है कि नहीं किया है, उस देश का जैसे फ्लैग है, फ्लैग कितना कलर है उसमें, फ्लैग में, उस देश का कैपिटल क्या है, उस देश में कितना लोग हैं, उस देश का भाषा क्या बोली जाती है, उस देश का लोग कैसे हैं, उस देश का कल्चर क्या है, उनका खान पान क्या है, ये इतना तो आप रिसर्च कर ही सकते हैं उस देश में जा रहे हैं जहाँ पर आप। लेकिन लोग करते नहीं हैं, सब के सब खुश हो जाते हैं, हाँ मैंने एजेंसी को पैसा दे दिया, एजेंसी मेरा काम करा देगा, मैं बस फ्लाइट निकला चला गया, वहाँ जाने के बाद पता नहीं क्या करना है।
तो एटलीस्ट अगर आप बेसिक सीखेंगे, उस देश के बारे में बेसिक जानेंगे, तो आपका ही फायदा होने वाला है। क्योंकि देखिए, एजेंसी वाला पैसा लिया, काम करके दे दिया, आप पहुंच गए, अब आपका काम शुरू होता है। लेकिन अगर आपने बैकग्राउंड में काम कर लिया पहले कि भाई वो देश क्या है, वो देश के लोग कैसे हैं, लैंग्वेज क्या बोली जाती है, कल्चर कैसे है, खान पान क्या है, वहाँ जाकर रहन सहन कैसे होता है, टेम्परेचर क्या होता है, वो देश का कैपिटल क्या है, वहाँ का लोगों का ड्राइविंग स्टाइल क्या है, नेचर कैसे होता है, आजकल हर चीज़ आपको गूगल में, यूट्यूब में मिल जाते हैं मेरा दोस्त। तो ये चीज़ को जानना है तभी जाके आपको सक्सेस मिलने वाली है। बस यही चीज़ मैं बताने के लिए आज की वीडियो बनाया था कि अगर आप croatia जाते हैं दोस्तों, जाने से पहले होमवर्क करके जरूर जाएं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। और किसी भी देश में जाने के बाद उस देश से भागे मत, डंकी बिल्कुल मत लें, ठीक है, नहीं तो आपको पछताना पड़ेगा बाद में, आप ना इधर के होंगे ना इधर के रहेंगे। और इससे क्या है, हमारा देश का बदनामी हो रहा है, इसको आपको बचाना है क्योंकि हमारा देश का इज्जत आपके हाथ में है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। Thank you so much for watching. आज के लिए बस इतना ही। मैं अशोक कुमार साहू करियर कोच आपसे विदा लेता हूं और इसी तरह का एक और देश के बारे में एक और नया वीडियो लेकर आऊंगा। तब तक आप रखें अपना ख्याल और मुझे दी इजाजत। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।